इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Momate Lotion एक स्टेरॉइड है जिसका उपयोग त्वचा की कुछ स्थितियों जैसे एक्जिमा, सोराइसिस, डर्मेटाइटिस और रैशेस के इलाज के लिए किया जाता है। यह सूजन, खुजली और लालिमा जैसे लक्षणों को कम करने में मदद करता है। आपको Momate Lotion का इस्तेमाल हमेशा अपने डॉक्टर के बताए अनुसार ही करना चाहिए। निर्धारित अवधि से अधिक के लिए क्रीम या मलहम का उपयोग न करें। इसे त्वचा पर एक पतली परत के रूप में लगाएं। जब तक आपका डॉक्टर आपको ऐसा करने के लिए न कहे, उस हिस्से को पट्टी या प्लास्टर से न ढकें। आपको नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन ज़्यादा मात्रा में या निर्धारित समय से अधिक न करें। Momate Lotion के कुछ संभावित साइड इफ़ेक्ट हैं, लेकिन सभी में नहीं होते हैं। इनमें त्वचा का पतला होना या रंग में बदलाव, जलन, चुभन और खुजली शामिल हैं। यदि आप इनसे परेशान हैं या ये दूर नहीं होते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। अपने डॉक्टर अपनी समस्याएं जैसे त्वचा का पतला होना, त्वचा का कोई संक्रमण, टूटी हुई या अल्सर वाली त्वचा, डायबिटीज और इम्यून सिस्टम की समस्या को बताएं। इसके अलावा डॉक्टर को अन्य दवाओं, विशेष रूप से स्टेरॉइड के सेवन के बारे में भी बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।